हो सकता है वो एक सखा का संबन हो सकता है मादूर्ज संबन हो सकता है तो जिवात्मा का परमात्मा के साथ संबन है वर्तमान में बगवान के साथ जो हमारा संबन जो नित्य संबन है हम भूल चुके हैं परंतु साधना करते करते भजन करते करते भूला हुआ संबंद याद आ जाना इसी का नाम है मुक्ति बगवान के साथ संबंद जोड लेना इसी का नाम है मुक्ति